पांच राज्यों के चुनावों में कांग्रेस को मिले बहुमत के बाद राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो गई हैं और कांग्रेस बीजेपी में बयानबाजी का दौर जारी हो गया है। कांग्रेस के पीएम मोदी के मैजिक को खत्म करने पर दिए गए बयान पर बीजेपी भड़क गई है और हमीरपुर बीजेपी जिला मीडिया प्रभारी अंकुश दत्त शर्मा ने कांग्रेस के छुटभैया नेताओंकी टिप्पणियों पर तीखी तल्खी दिखाते हुए कहा कि कांग्रेसियों के खुली आंखों से देखे सपने कभी पूरे नहीं होंगे। साथ ही कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी पर भी मध्य प्रदेश में दोगली राजनीति करने का आरोप लगाया है।
हमीरपुर के छुट भैये कांग्रेसी नेता नेता जागती आंखों से जो सपने देख रहे हैं, वो उनके सपने कभी भी पूरे नहीं होंगे। ये जो मोदी मैजिक खत्म होने की बात कर रहे हैं, यही वो लोग हैं जो मोदी फोबिया से ग्रस्त हैं और रात दिन उनको मोदी से डर लगता है और उनके वो सपने देखते हैं। मैं केवल इतना कहना चाहूँगा कि 2019 के जो लोकसभा चुनाव होंगे, उसमें पूरा देश, पूरा भारत, पूरा भारतवर्ष भारतवर्ष की सारी जनता, सारे मतदाता मोदी मोदी जी को बहुमत के साथ जिताएंगे और फिर से इस देश के प्रधानमंत्री की पद की कमान उनको देंगे, ऐसा मेरा मानना है।
बीजेपी जिला मीडिया प्रभारी अंकुश दत्त शर्मा ने कांग्रेस नेताओं को नसीहत देते हुए कहा कि गुमराह करने की राजनीति न करें। उन्होंने कहा कि बेशक पांच राज्यों के चुनावों में कांग्रेस को बहुमत मिला हो, लेकिन इन चुनावों में वोट प्रतिशत बीजेपी को ज्यादा मिला है। उन्होंने कहा कि हमीरपुर के छुटभैया कांग्रेसी मोदी से डर के चलते फिजूल बयानबाजी में लगे हुए हैं।
और जहां तक बात इन पांच राज्यों के चुनावों की है, बेशक उनमें सरकारें भाजपा नहीं बना पा रही है, परंतु अगर देखा जाए तो वोट शेयर और जो वोट प्रतिशत भाजपा को मिला है वो कहीं कांग्रेस से ज़्यादा है। इसका सीधा सीधा स्पष्ट ये निकलता है कि जो लोग हैं, जो मतदाता हैं, उन्होंने फिर से भाजपा को ही वोट किया था। किंतु जो हमीरपुर के छुटभैया कांग्रेसी हैं वो इस चीज़ को पचा नहीं पा रहे और मोदी से वो डरते हैं।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी में 70 प्रतिशत हिस्से के बनने के लिए फॉरेस्ट क्लियरेंस मिलने पर अंकुश दत्त शर्मा ने कहा कि काफी सालों से कांग्रेसी सीयू के मुद्दे पर जनता को गुमराह कर रहे थे, लेकिन अब कांग्रेसियों के मुंह बंद हो गए हैं और जल्द ही देहरा में सीयू कैंपस बन रहा है।
देखिए, देहरा में जो सीयू का जो सत्तर प्रतिशत हिस्सा बनने जा रहा है, उसके लिए सर्वप्रथम तो मैं हमारे होनहार सांसद अनुराग ठाकुर को बहुत बधाई और उनका आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि उनके अथक प्रयासों से उनके आज प्रयास सफल हुए हैं। सीयू को जो देरी हो रही थी देहरा में, जो उसका बन पाने में थोड़ा समय लग रहा था, वो अब जो अनिश्चितता है वो दूर हुई है। फॉरेस्ट क्लियरेंस वहाँ मिली है, जो प्रोसेस होता है उसमें कुछ टाइम लग रहा था। किंतु कांग्रेसी जो गुमराह करते हैं, जो हर जगह देश के हर भाग में भाजपा के कार्यों को ऊपर उंगली उठाते हैं, प्रोजेक्टों के ऊपर, योजनाओं के ऊपर उंगली उठाते हैं, लोगों को भ्रमित करते हैं, उन्होंने वहाँ भी वैसा किया कि देहरा में यूनिवर्सिटी नहीं मिले, नहीं बनेगी। पर अब उन लोगों, सब लोगों को ये बात स्पष्ट हो गई अब, और वो, वो लोग मुँह छुपाते फिर रहे हैं कांग्रेसी कि अब क्या मुँह लेके क्या जवाब देंगे, क्योंकि देहरा में, देहरा में सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनने जा रही है और जिसका पूरे का पूरा श्रेय माननीय सांसद अनुराग ठाकुर जी को जाता है। दूसरा मैं एक बात यहाँ पर और भी कहना चाहता हूँ, ये जो कांग्रेसियों की भ्रमित करने वाली और दोगली राजनीति है, दोगला चेहरा है, ये जनता के सामने इन पांच राज्यों के चुनावों के बाद बिल्कुल स्पष्ट हो गया है। ये वही राहुल गांधी हैं जो मध्य प्रदेश के चुनावों से पहले वहां के किसानों को वादा करके आए थे कि आप हमारी सरकार बनाइए, हम 10 दिनों के अंदर आपका कर्जा माफ कर देंगे। अब जब जनादेश उनको मिला है, मध्य प्रदेश में शायद उनकी लगभग सरकार बनी रही होगी, तो राहुल गांधी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बोलते हैं कि किसानों को कर्जा माफ करना नामुमकिन है और इसके लिए कोई सोल्यूशन ला, लाया जाएगा, बट वो सोल्यूशन भी उसको भी वो बहुत मुश्किल बता रहे हैं। तो उनका चेहरा जो जनता के सामने आया है, केवल सत्ता हथियाना और सत्ता के ऊपर कब्जा जमाना मात्र कांग्रेस का एक एक सूत्रीय लक्ष्य होता है, जिसके लिए वे कुछ भी किसी भी लेवल तक झूठ बोल सकते हैं, किसी भी लेवल तक भ्रमित कर सकते हैं, गुमराह गुमराह करते हैं और लोगों को सच्चाई नहीं बताते, लोगों को गुमराह करते हैं।